हेलो दोस्तों, Drishti IAS के news on map programme में आप सभी का स्वागत है। जैसा आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम के अंतर्गत हम उन महत्वपूर्ण खबरों पर चर्चा करते हैं जो पूरे सप्ताह खबरों में बनी रहती हैं, महत्वपूर्ण जगहों से संबंधित वो स्थान जिन्हें हमें नक्शों पर जरूर देखना चाहिए, उसकी प्रैक्टिस भी यहाँ पर करते हैं। तो पिछले सप्ताह आपको एक अभ्यास प्रश्न दिया गया था जिसका उत्तर आपको कमेंट सेक्शन में देना था। प्रश्न क्या है इसका आज हम यहाँ पर विश्लेषण करेंगे ताकि उन लोगों को जवाब मिल जाए जिन्होंने इसको सॉल्व किया था, जिन्होंने नहीं किया था उनको भी एक प्रश्न यहाँ पर मॉडल के रूप में मिल जाएगा जिसका जवाब हम यहाँ देख रहे होंगे। प्रश्न पूछा गया था आपसे कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, भू आकृतियां दी हुई है और अवस्थितियां दी हुई हैं, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से युग्म सुमेलित नहीं है। ऑप्शन है अटाकामा मरुस्थल उत्तरी चिली, पैटागोनिया मरुस्थल दक्षिणी अर्जेंटीना, ब्राजील की उच्च भूमि पश्चिमी ब्राजील, माराकैबो झील उत्तर पूर्वी ब्राजील। तो एक एक करके हम नक्शे में देखते हैं इन्हें, हमें स्थिति का पता चलेगा। तो क्या दिया हुआ है यहाँ पर? उत्तरी चिली, ये क्या यहाँ पर है? तो अटाकामा मरुस्थल यहाँ है और ये उत्तरी चिली का हिस्सा है, ये बात एकदम सही है। दूसरा पैटागोनिया मरुस्थल दक्षिणी अर्जेंटीना, इसको देखें तो अर्जेंटीना आपको यहाँ पर मिलेगा दक्षिण में, और ये है पैटागोनिया का मरुस्थल जो कि अर्जेंटीना से संबंधित है और इसके दक्षिण में है, ये भी सही है। उसके बाद दिया हुआ है ब्राजील की उच्च भूमि पश्चिमी ब्राजील, तो ये कहाँ है? इसको ब्राजील हाईलैंड्स बोलते हैं, ये यहाँ पर है पूरी भूमि ब्राजीलियन हाईलैंड्स, लेकिन ये ब्राजील के पश्चिम में ना होकर के पूर्व में है। और ब्राजील के अगर आप पश्चिम में देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक पठार दिखाई देगा, माटो ग्रोसो का पठार, ठीक, तो ये गलत है। उसके बाद माराकैबो झील को देखेंगे, दिया हुआ है उत्तर पूर्वी ब्राजील, तो माराकैबो झील आपको अगर इस मैप में देखें दक्षिण अमेरिका के, तो इसके उत्तर में यहाँ दिखाई देगी, ये वाली बेसिकली झील है माराकैबो झील यहाँ, ठीक, तो ये यहाँ पर मौजूद है लेकिन ये फिर ब्राजील का हिस्सा नहीं है। तो इसमें पूछा गया है कौन से सही नहीं है, तो यहाँ पर तीसरा और चौथा गलत है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, केवल तीन और चार। आप में से कई लोगों ने कमेंट सेक्शन पर इसका सही जवाब भी दिया है। आगे बढ़ें और सेशन के पहले सवाल को देखें, और इससे जुड़ी जो खबर है वो बताती है कि पिछले महीने केन्या के वन्यजीव संरक्षित क्षेत्रों में सूखे के कारण भारी संख्या में वन्यजीवों की मृत्यु हुई है। एक आंकड़ा बताता है कि पिछले दस महीनों में दो सौ से अधिक हाथी मारे गए हैं। तो प्रश्न क्या बना, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कालाहारी मरुस्थल का विस्तार मुख्य रूप से बोत्सवाना में है, जी कहता है।
उसके बाद अफ्रीकी हाथियों की अधिकांश आबादी कालाहारी मरुस्थल से लेकर Masailand के क्षेत्रों में रहती है। आपको सही कथन यहाँ पर बताने हैं। पहले देखें कालाहारी मरुस्थल का विस्तार कहाँ है। यहाँ पर आपको दोनों मैप मिल जाएंगे, फिजिकल वाला भी और पॉलिटिकल वाला भी। तो पहले फिजिकल मैप में आपको दिख जाएगा अफ्रीकी महाद्वीप के दक्षिण में यहाँ है कालाहारी मरुस्थल। और यहाँ अगर देशों का नाम देखें तो मुख्य रूप से फैला हुआ है बोत्सवाना में, उसके बाद थोड़ा हिस्सा नामीबिया और साउथ Africa को भी घेरता है। उसके बाद आगे बढ़े तो देखेंगे दूसरे स्टेटमेंट को कि अफ्रीकी हाथियों की अधिकांश आबादी कालाहारी मरुस्थल से लेकर Masailand के क्षेत्रों में रहती है। यहाँ पर दो बातें समझनी है। कालाहारी मरुस्थल हमें पता चल गया कहाँ है, Masailand वाला क्षेत्र हमें पता होना चाहिए। अगर आप रेगुलर देख रहे हैं इस एपिसोड को तो आपको याद होगा हमने पिछले एक सेशन में Masailand को भी कवर किया था। ये बेसिकली कहाँ का क्षेत्र है? ये लेक विक्टोरिया के पास केनिया और तंजानिया के बीच का क्षेत्र आता है Masailand. तो ये बात सही है कि कालाहारी मरुस्थल से फिर यहाँ तक एक एलिफेंट कॉरिडोर एक तरीके से दिखाई देता है हमें। हाथी यहाँ पर बहुत बड़ी संख्या में गुजरते हैं, प्रमुख रूप से तंजानिया, जाम्बिया, जिम्बाब्वे, बोत्सवाना, चार देशों के नाम आते हैं और यहाँ केनिया का भी कुछ हिस्सा इससे जुड़ जाता है। ये भी सही हो जाएगा। तो सही कथन कौन से हैं? दोनों ही, एक और दो, दोनों कथन सही हैं। आगे बढ़ें। अगली खबर, हाल ही में Pakistan में एक सरकार विरोधी रैली का नेतृत्व कर रहे वहां के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान पर हमला हो गया, जिसमें वे बच गए। ये अच्छी बात है। अब प्रश्न क्या है, Pakistan के निम्नलिखित प्रांतों की अवस्थिति पर विचार कीजिए। अगर Pakistan से कोई सवाल ऐसा बना दिया जाए तो क्या हमें नक्शे पर Pakistan के प्रमुख प्रांत याद हैं? तो कौन-कौन से दिए हुए हैं यहाँ पर? खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान। क्या दिया हुआ है? उपर्युक्त में से कौन से भारत के साथ भी सीमा साझा करते हैं, हमें उनका नाम बताना है जो भारत से लगते हैं। मैप में देखें, अब Pakistan का मैप आपके सामने है। यहाँ पर है खैबर पख्तूनख्वा, फिर पंजाब, फिर सिंध और फिर बलूचिस्तान। तो ऐसे क्षेत्र जो भारत से लगते हैं उसमें है खैबर पख्तूनख्वा जो कि यहाँ पर लद्दाख वाले क्षेत्र से और कुछ हिस्सा जम्मू कश्मीर वाले क्षेत्र से लगेगा। उसके बाद पंजाब भी भारत से लग रहा है, राजस्थान के एक बड़े क्षेत्र को कवर करेगा। सिंध यहाँ लगेगा गुजरात वाले क्षेत्र में, जो नहीं लगेगा वो है बलूचिस्तान। तो यहाँ पर बलूचिस्तान को एलिमिनेट अगर हम कर दें तो जो विकल्प बचेंगे वो सही हो जाएंगे, एक, दो और तीन, यानी ऑप्शन बी में तीनों ही विकल्प मौजूद हैं। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा।
अब अगली खबर, हाल ही में डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर यानी एमएसएफ की एक नई रिपोर्ट में कहा गया है कि उत्तर पूर्वी सीरिया में अल होल शिविर के निवासियों ने नियमित रूप से हिंसा और शोषण का अनुभव किया है, क्योंकि यहाँ उनकी रक्षा के लिए कोई भी औपचारिक कानूनी नीति मौजूद नहीं है। तो प्रश्न इस क्षेत्र से जुड़ा हुआ एक है। खबरों में अक्सर कुर्दिश लोगों को विश्व के सबसे बड़े राज्य विहीन यानी स्टेटलेस निर्जातीय समूह के रूप में चिन्हित किया जाता है। देशों के निम्नलिखित में से किस समूह में इनकी अधिकांश आबादी निवास करती है? तो ऐसा प्रश्न बनना बहुत आम है, क्योंकि इनकी ज्योग्राफिकल लोकेशन के हिसाब से अगर आप आबादी को चिन्हित करें तो फिर बताना है कहाँ है। ऑप्शन क्या है? Turkey, Iran, Iraq, Syria, Azerbaijan, Iran, Iraq, Syria, Turkey, Iran, Iraq, Armenia या फिर तुर्की, ईरान, अजरबैजान और आर्मेनिया। अब मैप में हमें पता चल जाएगा कि कहाँ पर कितनी आबादी है। यहाँ पर जो आपको कलर्ड दिख रहा है वहां पर इनकी आबादी है, खास तौर से तुर्की या तुर्की, सीरिया, इराक और ईरान कवर करती है। हालांकि कुछ आबादी आर्मेनिया में है, लेकिन प्रश्न में और विकल्प को जब हम ध्यान से देखेंगे तब पता चलेगा। कहा गया है कि अधिकांश आबादी और विकल्पों में जब जाएंगे तो जिस क्षेत्र में हमें यह आर्मेनिया मिलेगा वो वाला गलत हो जाएगा, केवल तुर्की, सीरिया, इराक और ईरान वाला विकल्प ही सही होगा। किसमें है? तुर्की, सीरिया, ईरान और इराक, ऑप्शन ए में मिल जाता है, तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। चलिए अगली खबर, हाल ही में भ्रष्टाचार के मामले में जांच के दायरे में चल रहे राष्ट्रपति पेड्रो कैस्टिलो के इस्तीफे की मांग को लेकर हजारों प्रदर्शनकारी पेरू की राजधानी लीमा की सड़कों पर उतर आए हैं। अब प्रश्न में देखिए कुछ खासियत दी हुई है कि यह देश अमेरिकी महाद्वीप में क्षेत्रफल की दृष्टि से तीसरा सबसे बड़ा देश है। उसके बाद अमेज़न नदी या अमेजन नदी इसी देश से निकलती है। इसका तटीय इलाका बर्ड ड्रॉपिंग के माध्यम से फॉस्फेट उर्वरकों के उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण है। इसकी महत्वपूर्ण अवस्थिति के कारण एक ठंडी समुद्री जलधारा का नाम इसके नाम पर है। कई सारे ऐसे यहाँ पर क्लू दिए हुए हैं जो कि हमें इसका उत्तर बता देंगे कि यह जो विवरण है किस देश के लिए सर्वाधिक उचित प्रतीत होता है। दो तीन चीजें हैं। पहला कि ये दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप में तीसरा सबसे बड़ा देश है, इस हिसाब से अगर आप देखें तो पहला सबसे बड़ा कौन सा है? ब्राजील, ठीक। दूसरा है अर्जेंटीना और तीसरा है पेरू। तीसरे सबसे बड़े देश की बात है। उसके बाद कहा गया है यहाँ पर इसका तटीय इलाका बर्ड ड्रॉपिंग के माध्यम से फॉस्फेट उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण है। तो बर्ड ड्रॉपिंग यहाँ यानी कि जहां पर काफी सारे जो पक्षी आते हैं वो बीट करते हैं और फिर उससे फॉस्फेट यहाँ पर उनको मिल जाता है। इसके अलावा ठंडी समुद्री धारा का नाम भी है इसके नाम पर, तो पेरू इसका सही जवाब है क्योंकि पेरू धारा वहां पर चलती है, आपको पता ही है। दूसरा जो भी विकल्प यहाँ पर क्लू दिए हुए हैं इसकी ओर इशारा करते हैं तो पेरू इसका सही उत्तर हो जाता है। अगला, इंडोनेशिया के बाली में अगले सप्ताह होने वाली जी ट्वेंटी के सत्रहवें शिखर सम्मेलन के संदर्भ में इंडोनेशियाई राष्ट्रपति ने पुष्टि की है कि इसमें रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन शामिल नहीं होंगे। अब इस तरह की खबरें भी महत्वपूर्ण हो जाती हैं कि यहाँ पर जो जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन हो रहा है कौन सा है, सत्रहवां है। प्रश्न क्या बना, निम्नलिखित में से कौन सा समूह जी ट्वेंटी के सदस्यों का है, आपको बताना है। ऑप्शन अर्जेंटीना, स्पेन, दक्षिण Africa, जर्मनी, ब्राजील, अर्जेंटीना, संयुक्त अरब अमीरात, भारत, तुर्की, सऊदी अरब, मैक्सिको, न्यूजीलैंड और दक्षिण कोरिया, जापान, भारत और मैक्सिको। तो इस ग्रुप के हिसाब से यहाँ पर आप देखेंगे तो इस मानचित्र में अलग-अलग देशों के नाम मार्क कर दिए गए हैं जो भी जी ट्वेंटी के मेंबर्स हैं। तो कौन-कौन से हैं, अगर आप इसमें सही उत्तर निकालें तो अर्जेंटीना, स्पेन, तो पहली बात स्पेन नहीं है, इसको आप एलिमिनेट कर सकते हैं, ये नहीं है। फिर ब्राजील, अर्जेंटीना, संयुक्त अरब अमीरात और भारत, यहाँ पर आप देखेंगे तो संयुक्त अरब अमीरात इसका मेंबर नहीं है, तो ये भी बाहर हो जाएगा। उसके बाद तुर्की, सऊदी अरब, मैक्सिको और न्यूजीलैंड पर जब आएंगे तो न्यूजीलैंड इसका यहाँ पर सदस्य नहीं है, ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। बचा कौन सा ऑप्शन डी, दक्षिण कोरिया, जापान, भारत और मैक्सिको सभी सदस्य हैं, तो ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाता है। बाकी के नाम आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लेकर के रख सकते हैं, बाद में आपके काम आएंगे। अब अगली खबर कहती है कि हाल ही में स्वीडन के द्वारा नाटो में शामिल होने के प्रयासों के बीच तुर्की ने स्वीडन से नाटो की सदस्यता की मंजूरी से पहले आतंकवाद के खतरों का मुकाबला करने की दिशा में ठोस कदम उठाने की मांग कर दी। प्रश्न क्या बना, निम्नलिखित में से कौन सा यूरोपीय शहर स्वीडन से न्यूनतम दूरी पर है? किससे? स्वीडन से। शहर कौन कौन से हैं? Copenhagen, ओस्लो, हेलसिंकी और बर्लिन। अब मैप में देखेंगे फिर पता चलेगा। तो स्वीडन आपको कहाँ दिख रहा है? ये है स्वीडन। शहरों के नाम दिए हुए हैं ओस्लो जो कि नॉर्वे की राजधानी है, यहाँ मौजूद है। दूसरा डेनमार्क जिसकी राजधानी है Copenhagen, यहाँ है। उसके बाद बर्लिन जो कि जर्मनी की राजधानी है, यहाँ है। और फिर हेलसिंकी जो कि फिनलैंड की राजधानी है वो यहाँ है। आपको बताना है कि ये स्वीडन के सबसे नजदीक कौन सी है। तो यहाँ पर ओस्लो दिखाई देगा कि स्वीडन के सबसे नजदीक है, लेकिन उससे भी ज्यादा नजदीक है Copenhagen, जो कि एक ब्रिज के माध्यम से इससे जुड़ा हुआ है। इसका एक शहर है माल्मो, तो इससे जुड़ता है एक ब्रिज के माध्यम से। तो इसका सबसे नजदीकी जो विकल्प के रूप में दिया हुआ है Copenhagen होगा, जो कि डेनमार्क की राजधानी है। हालांकि ओस्लो इसके नजदीक है लेकिन इतना नहीं है जितना ये वाला है। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाता है। चलिए अगली खबर, हाल ही में यूएसए के हवाई स्थित मोना लोआ ज्वालामुखी में फिर से उद्गार की आशंका जताई जा रही है। ये महत्वपूर्ण खबर भी है और महत्वपूर्ण क्षेत्र भी है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, हवाई द्वीप पर पाए जाने वाले ज्वालामुखी अंतः प्लेट ज्वालामुखी यानी इंट्रा प्लेट वॉल्केनो के उदाहरण हैं। दूसरा, प्रशांत महासागर का अधिकांश विस्तार Pacific plate के ऊपर है। उसके बाद नाजका प्लेट का विस्तार प्रशांत महासागर के नीचे है। आपको सही कथन का चुनाव करना है। एक एक करके तीनों को देखें कि हवाई द्वीप समूह पर पाए जाने वाले ज्वालामुखी अंतः प्लेट ज्वालामुखी के उदाहरण है या नहीं। तो यहाँ पर आपको प्रशांत प्लेट दिखाई दे रही होगी जो इस तरह से विस्तारित है क्योंकि पृथ्वी पर अलग-अलग कई सारी जो प्लेट्स हैं वो मौजूद हैं। तो प्रशांत प्लेट एक बड़ी प्लेट है और यहाँ पर आपको दिखेंगे Hawai Island ये। तो ये अंतः प्लेट के उदाहरण है। इसका मतलब होता है कि ऐसे जो ज्वालामुखी से निर्मित द्वीप जो कि किसी प्लेट के बीच में आते हो, उसके तट के पास ना आते हो, क्योंकि उसका जो किनारा है वो यहाँ है। जैसे जापान का अगर आप उदाहरण देखेंगे तो तटीय क्षेत्र में आएगा, इसके मतलब कि किनारों पर आएगा, ना कि बीच में। तो ये वाला जो उत्तर होगा इसका सही है, पहला वाला। उसके बाद प्रशांत महासागर का अधिकांश विस्तार Pacific plate के ऊपर है, तो सही बात है, प्रशांत महासागर Pacific plate के ऊपर मौजूद है। और उसके बाद कहा गया है कि नाजका प्लेट का विस्तार प्रशांत महासागर के नीचे है, तो ये बात भी सही है क्योंकि नाजका प्लेट यहाँ पर आपको दिखाई देगी और यहाँ पर प्रशांत महासागर मौजूद है। नाजका प्लेट की खास बात एक ये भी है कि ये सबसे ज्यादा एक्टिव प्लेट्स में से है, तो अगर ये पूछ लिया जाए तो ये भी आपको पता हो। तीनों ही यहाँ पर सही है, तो ऑप्शन डी सही उत्तर है, उपर्युक्त सभी विकल्प सही है। आगे बढ़ें, अगली खबर, हाल ही में Indian Ocean Rim Association IORA के तत्वावधान में भारतीय नौसेना ने illegal, unreported and unregulated fishing विषय पर गोवा में एक सेमिनार का आयोजन किया। प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से देशों का कौन सा समूह इंडियन ओशियन रिम एसोसिएशन यानी IORA के सदस्यों का है? अब यहाँ पर देशों के नाम दिए हुए हैं, यानी दक्षिण अमेरिका, तंजानिया, जिबूती, सऊदी अरब, उसके बाद श्रीलंका, फ्रांस, सिंगापुर, संयुक्त अरब अमीरात, Myanmar, Comoros, Madagascar, UK, Australia, New Zealand, Pakistan और ईरान। तो यहाँ पर आपको दिखाई देंगे उन देशों के नाम जो कि IORA से संबंधित हैं। कौन-कौन से प्रमुख रूप से Bharat, Iran, UAE, Oman, Yemen, Somalia, Kenya, Tanzania. यहाँ पर फ्रांस की भी एक टेरिटरी मौजूद है जो कि इससे संबंधित है। ठीक है, तो विकल्पों में आते हैं, जैसे कि सऊदी अरब को आप देखेंगे कि यहाँ पर इसमें शामिल नहीं है, तो पहला वाला एलिमिनेट हो जाएगा। ठीक, दूसरे वाले पर आइए, तो यहाँ पर श्रीलंका, फ्रांस, सिंगापुर और यूएई, श्रीलंका, फ्रांस, यहाँ पर सिंगापुर और यूएई ये मौजूद हैं, तो ये सही विकल्प है। उसके बाद सी को अगर देखेंगे तो यूनाइटेड किंगडम नहीं है, गलत हो जाएगा। इसको देखेंगे तो Pakistan नहीं है, ये भी गलत हो जाएगा। यहाँ पर विकल्प बी सही उत्तर हो जाता है, ठीक। तो इस तरह भी एक बार देखते रहना है कि अगर ऐसे कोई प्रश्न फ्रेम कर दिए जाएं आई ओ आर ए या जी ट्वेंटी, तो वो मैप में जब तक हमें याद नहीं होंगे तो हमें जो विकल्प है उसको एलिमिनेट करने में अक्सर दिक्कत समझ में आती रहेगी। अगली खबर कहती है कि हाल ही में भारत का एक निष्क्रिय निगरानी उपग्रह, क्या नाम है इसका, रीसैट टू, अनियंत्रित होकर पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश कर गया और इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता के निकट हिंद महासागर में गिर गया। अब एक थोड़ा सा इंटरेस्टिंग सा सवाल है, एक उपग्रह पृथ्वी की ध्रुवीय कक्षा यानी Polar Orbit में परिक्रमा कर रहा है, ठीक। यह एक, एक दिन में पंद्रह बार पृथ्वी का चक्कर लगाता है। ऐसे में यह एक दिन में न्यूनतम और अधिकतम कितनी बार भारतीय भूभाग के ठीक ऊपर से गुजरेगा? अब यहाँ विकल्प दिए हुए हैं, न्यूनतम जीरो, अधिकतम एक, न्यूनतम जीरो, अधिकतम दो, न्यूनतम एक, अधिकतम दो, न्यूनतम एक, अधिकतम तीन। थोड़ा सा ट्रिकी लगेगा, समझ में नहीं आ रहा होगा कि क्या पूछ रहा है। एक उपग्रह पृथ्वी की ध्रुवीय कक्षा में परिक्रमा कर रहा है और एक दिन में पंद्रह बार पृथ्वी का चक्कर लगाता है। इस बात को समझिए, एक पृथ्वी है और इसके दोनों ओर नॉर्थ और साउथ, अगर हम इसको साढ़े तेईस ना झुकाएं तो सीधे सीधे समझ लेते हैं, नॉर्थ और साउथ यानी जो Polar Orbit उसकी बनेगी ध्रुवीय कक्षा कुछ ऐसी बनेगी, वो इस कक्षा में घूम रहा है, ठीक। साथ ही जो पृथ्वी है वो भी घूम रही है, अपने साथ साथ पृथ्वी भी घूम रही है, ये भी घूम रहा है। तो जब ये भारत वाले क्षेत्र में आएगा, यानी ये जो घूम रहा है तीन सौ साठ डिग्री घूम रहा है, समय कितना ले रहा है, पंद्रह बार चक्कर लगा रहा है एक दिन में। तो इसको जब आप इससे भाग दे देंगे तो यहाँ पर आएगा चौबीस डिग्री, यानी लगभग चौबीस डिग्री एक बार में ये कवर करेगा ही करेगा। अगर आप भारत का यहाँ पर भौगोलिक विस्तार देखेंगे तो यहाँ पर इसके वेस्ट से ईस्ट की ओर लगभग तीस डिग्री का विस्तार है। तो ये बात निश्चित है कि पृथ्वी जब एक बार घूम रही होगी तो ये एक बार तो यहाँ से गुजरेगा ही, तो न्यूनतम एक बार, और ऐसा भी हो सकता है कि एक बार यहाँ से गुजर जाए और एक बार यहाँ से गुजर जाए, क्योंकि विस्तार तीस डिग्री का है और इसको लेना है चौबीस डिग्री का, ठीक। तो दो बार भी गुजर सकता है, यानी कि न्यूनतम एक बार और अधिकतम दो बार। तो इस तरह के प्रश्नों में भी आपको दिमाग लगाते रहना है कि अगर ऐसा कुछ बन जाए और इंटरेस्टिंग ऐसा कुछ आ जाए तो कैसे हम इसे सॉल्व कर पाएंगे। तो इसका ऑप्शन सी सही उत्तर है। चलिए अगली खबर कहती है कि हाल ही में नवंबर की तीसरी तारीख को यूनेस्को ने international day for biosphere reserve मनाया। तो निम्नलिखित को उत्तर से दक्षिण के क्रम में आपको व्यवस्थित करना है। Pachmarhi biosphere reserve, Agasthyamala biosphere reserve, Nilgiri biosphere reserve, Achanakmar, Amarkantak biosphere reserve. उत्तर से दक्षिण।
यहाँ पर कई सारे जो बायोस्फीयर रिजर्व है उनका नाम लिखा हुआ है और अलग-अलग रंग से हैं। जो लाल रंग से आपको लिखे हुए दिख रहे हैं वो यूनेस्को के एमएबी प्रोग्राम में शामिल है। बाकी जो हरे रंग के हैं वो इस प्रोग्राम में शामिल नहीं है, लेकिन भारत के प्रमुख बायोस्फीयर रिजर्व हैं। अब हमें देखना है कि इन विकल्पों के हिसाब से कौन से आएंगे। तो सबसे पहले कौन सा है? सबसे पहले है Achanakmar Amarkantak biosphere reserve, north से साउथ की ओर जब हम जाते हैं तो ये है चौथा, ठीक। उसके बाद पचमढ़ी, पचमढ़ी है पहले नंबर पर, पहला। उसके बाद कौन सा दिख रहा है हमें? नीलगिरी, तो नीलगिरी है तीसरे नंबर पर, और फिर है अगस्त्यमाला तीसरे नंबर पर, और अगस्त्यमाला ये है नीलगिरी, ये है अगस्त्यमाला, अगस्त्यमाला चौथे पर है। चार एक तीन दो विकल्प किसमें है ये? ऑप्शन सी में। तो इसका जो सही क्रम होगा इस क्रम से आएगा, ऑप्शन सी सही जवाब। चलिए, आप बाकी के नाम चाहें तो इसका भी स्क्रीनशॉट लेकर के इसका यूज कर सकते हैं। चलिए अगली खबर की हाल ही में मिजोरम के आइजोल का एबॉक cluster Shyama Prasad Mukherjee rural rurban mission के तहत पूरा होने वाला पहला क्लस्टर बना। इसने S P M R M के तहत नियोजित सभी 48 परियोजनाओं को पूरा किया। खबर है, इसके, इस पर भी ध्यान देना है आपको कि ऐसा इससे भी प्रश्न बनाया जा सकता है। बाकी मैप वाला क्या है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो यानी एन एच टू पूर्वोत्तर के कम से कम तीन राज्यों से गुजरती है। दूसरा, एन एच फोर का एक हिस्सा असम राज्य में भी है। अब आपको बताना है सही कथन कौन सा है या कौन से हैं। पहला देखिए, एन एच टू पूर्वोत्तर राज्यों के कम से कम तीन राज्यों से गुजरती है या नहीं। एन एच टू जो कि डिब्रूगढ़ असम से शुरू होकर के तुईपांग मिजोरम तक जाती है, यहाँ तक, ठीक। इसके बीच में कितने राज्य आएंगे? असम एक, नागालैंड दो, मणिपुर तीन और, और यहाँ पर मिजोरम का जो क्षेत्र है तुईपांग वो चार। बाकी इनकी जो राजधानियां हैं प्रमुख रूप से इनको भी जोड़ता है। तो जो पहला स्टेटमेंट हो जाएगा ये सही हो जाएगा। अच्छा, दूसरा भी इंटरेस्टिंग है, इसमें कहा गया है कि एन एच फोर का हिस्सा असम राज्य में है। तो इस बात को ध्यान रखिए कि एन एच फोर एकमात्र नेशनल हाईवे है जो अंडमान में है, ठीक है। ये भारत के मेन लैंड से दूर है और अंडमान में है। इसके अलावा बाकी सभी लगभग भारत में ही है। और एन एच फोर के बारे में इसलिए जानना महत्वपूर्ण है, तो इसका हिस्सा असम में नहीं है, ये गलत है। कौन सा कथन सही है? केवल एक, पहला स्टेटमेंट सही है। चलिए अगली खबर, हाल ही में छपी एक खबर के अनुसार आंध्र प्रदेश का अराकू घाटी राज्य में एक शीर्ष मधुमक्खी पालन क्षेत्र के रूप में उभरा है। निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है, घाटियां दी हैं और राज्य दिए हैं। कांगड़ा घाटी हिमाचल प्रदेश, लिद्दर घाटी जम्मू एवं कश्मीर, शरावती घाटी कर्नाटक और नेओरा घाटी पश्चिम बंगाल। हमें सही युग्म का यहाँ पर विचार करना है, कौन सा सही है। कांगड़ा घाटी से शुरू करें तो कांगड़ा घाटी नंबर एक यहाँ पर आएगी।
हिमाचल प्रदेश में है। दूसरी कौन सी दी है? लिद्दर घाटी, जो कि जम्मू और कश्मीर में है यहाँ, और ये कश्मीर घाटी से सटी हुई है, इस बात को भी याद रखिएगा, झेलम नदी के नजदीक। उसके बाद शरावती घाटी कर्नाटक दिया हुआ है, शरावती नदी से संबंधित यहाँ पर है, सही है। उसके बाद अगला दिया हुआ है नेवरा घाटी पश्चिम बंगाल, जो कि नेवरा नदी से संबंधित है यहाँ पर। तो जो चारों ही मिलान है ये चारों सही है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा कि सभी युग्म यहाँ पर सही है। चलिए अगली खबर, हाल ही में हैदराबाद भारत का सबसे बड़ा मियावाकी वन क्षेत्र वाला शहर बन गया है। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय शहर उपोष्ण कटिबंध में स्थित है? हैदराबाद, Bodhgaya यानी जो गया में है, इंदौर और जमशेदपुर। तो उपोष्ण कटिबंध की जब बात आएगी तो इस बात को आप समझ जाइए कि अगर आप एक रेखा खींचेंगे भारत के बीच में, वो भी लगभग 23 डिग्री नॉर्थ पर, उसके उत्तर में जितने क्षेत्र होंगे वो सभी फिर उपोष्ण कटिबंध के अंतर्गत आएंगे। बाकी फिर उष्ण कटिबंध के अंतर्गत आएंगे जो दक्षिण में होंगे। तो कौन-कौन से हैं? इंदो, इंदौर, जमशेदपुर और हैदराबाद तीनों ही दक्षिण में है। गया आपको दिखाई देगा यहाँ बिहार के पास, मतलब बिहार के अंतर्गत, ये उत्तर में है। सही उत्तर कौन सा हुआ? ऑप्शन बी, गया और उसके नजदीक Bodhgaya का स्थान मौजूद है। ठीक, चलिए अब एक सवाल जो कि यूपीएससी ने पूछा है 2022 में, सेट ए का है। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। वेटलैंड्स दिए हुए हैं, वेटलैंड्स या फिर झील और स्थान। होकेरा वेटलैंड पंजाब, रेणुका वेटलैंड या आर्द्र भूमि हिमाचल प्रदेश, रुद्रसागर झील त्रिपुरा और सस्थामकुत्ता झील तमिलनाडु। आपको बताना है कि कौन से सही है। एक एक करके देखें। होकेरा दिया हुआ है पंजाब, तो होकेरा वेटलैंड यहाँ है जम्मू कश्मीर में, पंजाब में नहीं है, ये गलत हो गया। रेणुका वेटलैंड कहाँ है? हिमाचल में। उसके बाद रुद्रसागर झील त्रिपुरा में, उसके बाद सष्टमकोट्टा लेक केरल में, ना कि तमिलनाडु में। ये गलत है और ये गलत है। रेणुका आर्द्र भूमि हिमाचल और रुद्रसागर त्रिपुरा। दो और तीन सही है, लेकिन ये पूछा है कितने युग्म सही है, केवल दो युग्म इसका सही उत्तर हो जाता है। तो ये आज के डिस्कशन में जिन सवालों को हमने लिया है महत्वपूर्ण है। एक बार आप अपने मैप में इनकी चर्चा देख लीजिएगा कि कहाँ पर की जाएगी। अब देखिए हम एक अभ्यास प्रश्न जिसका आपको उत्तर कमेंट सेक्शन में देना है।
निम्नलिखित में से कौन सी नदियां Amarkantak की पहाड़ियों से निकलती हैं? ऑप्शन नर्मदा, महानदी, रिहंद या फिर सोन। तो सही कूट का आपको चुनाव करके जवाब देना है। ए सही है, बी, सी या फिर डी। कमेंट सेक्शन में जल्दी से इसका जवाब दे दीजिए और हमें जरूर बताइए कि यह सेशन आपके लिए कितना मददगार हो रहा है, आपको इससे कितना लाभ मिल रहा है। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में इस प्रश्न के उत्तर के साथ और बहुत सारी नई खबरों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया।